Hello everyone, this is Soma here and welcome to Build Career channel. तो आज हम देखेंगे Future Contract और Forward Contract के बीच में डिफरेंस को। तो क्या है दोनों के बीच के डिफरेंस को, हर एक पॉइंट को आज हम कवर करेंगे। और उससे पहले हमने क्या देखा था, हमने Foreign Exchange Risk Management की सारी जो भी पॉइंट है इस टॉपिक से रिलेटेड हम सबको कवर कर चुके हैं। अगर आपको देखनी है तो आई बटन में मैंने उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, एक बार ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को क्लिक करना, साथ में ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करना, तभी आपको सारी की सारी नोटिफिकेशन मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना और कोई सजेशन हो या फिर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Forward Contract और Future Contract के बीच में क्या डिफरेंस है। चलिए मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लासेस भी हम मीनिंग देख चुके हैं, बट आज हम फिर भी एक बार अच्छी तरह से मीनिंग देख लेंगे। क्या है Forward Contract? Forward Contract एक अग्रीमेंट है, किनके बीच में? बायर और सेलर के बीच में, जिसमें कि एक अंडरलाइंग एसेट्स को एक स्पेसिफाइड प्राइस और एक अग्रीड Future डेट पर ट्रेडिंग की जाती है। यानी बायर और सेलर क्या करते हैं, बाई या फिर सेल करते हैं पहले से डिसाइडेड प्राइस और Future डेट पर अंडरलाइंग एसेट्स को। तो अंडरलाइंग एसेट्स में क्या-क्या आ जाते हैं, जैसे कि क्या हो गई, बॉन्ड्स हो गए, या फिर और क्या आ गए, बॉन्ड आ गई, और फिर जैसे कि ये तो फाइनेंशियल हो गए, फाइनेंशियल एसेट्स हो गए, और क्या हो गए, T bill, T bill, currencies, currencies और कमोडिटीज़ में भी ट्रेडिंग की जाती है। कमोडिटीज़ में क्या आ गई, जैसे कि अल्मोनियम हो गए, शुगर हो गए, गोल्ड हो गई, एक्सेट्रा। तो Forward Contract क्या करती है? Forward Contract एक अग्रीमेंट होती है बायर और सेलर के बीच में, और इसमें अंडरलाइंग एसेट्स को एक स्पेसिफाइड प्राइस और एक अग्रीड Future डेट पर ट्रेडिंग की जाती है। Future Contract भी एक अग्रीमेंट ही होता है जिसमें कि अंडरलाइंग एसेट्स को एक स्पेसिफाइड प्राइस और Future डेट पर बाई या फिर सेल किया जाता है। बट कुछ डिफरेंसेस हैं, चलिए हम देखेंगे। तो मीनिंग हमने आपको क्लियर कर दी। चलिए अब हम देखेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट टाइप क्या है। Forward Contract किस तरह की होती है? Forward Contract जो होती है ये एक क्या होती है, कस्टमाइज कॉन्ट्रैक्ट होती है, मतलब कस्टमर के नीड के अकॉर्डिंग चेंज की जा सकती है। ये क्या होती है, एक नेगोशिएशन होती है बिटवीन बायर और सेलर के बीच में। बट जो Future Contract क्या होती है, ये एक स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होती है जो कि जिसमें कि कंडीशंस होती है रिलेटेड टू क्वांटिटी, डेट और डिलीवरी, और ये सारी क्या होती है, ये स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म में होती है।
ट्रेडेड ऑन, कहाँ पे इसकी ट्रेडिंग की जाती है? Forward Contract जो रहती है ये ओवर द काउंटर ट्रेडिंग की जाती है, मतलब इन कॉन्ट्रैक्ट की कोई सेकेंडरी मार्केट नहीं होती। और दूसरी तरफ इसे हम क्या कहते हैं? ओवर द काउंटर ट्रेडिंग को ओटीसी भी कहते हैं। शॉर्ट फॉर्म देख लीजिए, O T C counter, OTC trading भी कहा जाता है, ओवर द काउंटर ट्रेडिंग। और जो Future Contract है ये क्या होती है? इनकी ट्रेडिंग कहाँ होती है? ऑर्गेनाइज स्टॉक एक्सचेंजेस में इनकी ट्रेडिंग की जाती है Future Contract की। सेटलमेंट, सेटलमेंट क्या होती है? Forward Contract की जो सेटलमेंट है वो मैच्योरिटी डेट पे होती है, बट जो Future Contract होती है ये क्या होती है? ये मार्केट टू मार्केट पे वेरी करता है और ये डेली बेसिस पे इनकी ट्रेडिंग की जाती है। यानी जो इसकी प्रॉफिट लॉस होती है, इसकी जो सेटलमेंट होती है वो कॉन्ट्रैक्ट के एंड होने तक बहुत सारी डेट्स तक डेट्स में हो सकती है। रिस्क, रिस्क क्या होता है? Forward Contract में काउंटर पार्टी रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। काउंटर पार्टी रिस्क यानी बायर या सेलर दोनों के जो ऑपोजिट होते हैं, यानी बायर को सेलर का रिस्क, सेलर को बायर का रिस्क, इसी तरह का जो दो पार्टी में रिस्क होता है काउंटर पार्टी रिस्क, इसमें क्या होता है? बहुत ज़्यादा होता है। इसका क्या मतलब है कि एक पार्टी डिफ़ॉल्टर हो सकता है। बट जो Future Contract है ये स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और इनकी जो ट्रेडिंग की जाती है कहाँ की जाती है? ये की जाती है कहाँ पे? क्लियरिंग हाउसेस में इनकी ट्रेडिंग की जाती है, स्टॉक एक्सचेंज में इसकी इनकी ट्रेडिंग की जाती है। इसीलिए ट्रांजैक्शंस क्या होते हैं? गारंटी होते हैं। यहाँ पे मैंने आर को मिस कर दिया है, एक बार नोट डाउन ज़रूर कर लीजिए। इसलिए ट्रांजैक्शन क्या होते हैं? Future Contract में गारंटेड होते हैं और इसलिए काउंटर पार्टी रिस्क बहुत ही कम होता है या फिर बहुत ही कम या फिर नेग्लिजिबल होता है। Size of contract, forward contract क्या होता है? इसमें जो साइज होती है कॉन्ट्रैक्ट की ये डिपेंड करती है किस पर? कॉन्ट्रैक्ट की टर्म पर ये डिपेंड करती है। बट जो Future Contract होता है इसमें क्या होती है? जो साइज होती है ये फिक्स्ड होती है, ये स्टैंडर्डाइज्ड होती है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। कोलैटरल सिक्योरिटी, Forward Contract में क्या होता है? कोई भी कोलैटरल की रिक्वायरमेंट नहीं होती, बट Future Contract में क्या होता है? इनिशियल मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है। मैच्योरिटी, Forward Contract क्या होता है? अकॉर्डिंग टू टर्म्स ये मैच्योर होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट में टर्म प्रोवाइड की जाती है उसी के अकॉर्डिंग ये मैच्योर होते हैं। पर Future Contract में प्री डिटरमाइंड डेट होता है। लिक्विडिटी, Forward Contract क्या होते हैं? ये इनकी लिक्विडिटी कम होती है, बट जो Future Contract होते हैं ये हाईली लिक्विडेट होते हैं।
और अब हम नेक्स्ट पॉइंट क्या देखेंगे, रेगुलेशन। रेगुलेशन Forward Contract में मैंने जैसे आपको बताया सेलर बायर इस तरह से दो जो पार्टी होते हैं इसमें, इसीलिए सेल्फ रेगुलेटेड होते हैं, कोई भी गवर्नमेंटल इसमें रेगुलेशन नहीं होती। बट जो Future Contract होती है ये हाईली रेगुलेटिंग मार्केट है, ये स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू इनको रेगुलेट किया जाता है। इनकी सेटलमेंट क्या होती है, एक स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होती है, इसीलिए ये क्या होते हैं, इसमें क्लियरिंग हाउसेस होते हैं, इसीलिए इनमें जो क्या होती है, इसमें जो रेगुलेशन क्या होती है स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होते हैं, ये हाईली रेगुलेटेड होते हैं। और मैं आपको दो एक पॉइंट और भी बताऊंगी कि जो Forward Contract है इनको हेजर, हेजर जो होते हैं हेजिंग के लिए यूज़ करते हैं। Forward Contract को कौन यूज़ करता है, हेजिंग के लिए से यूज़ की जाती है मोस्टली। और जो इसमें एसेट्स की प्राइस होती है इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है उसे कम करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। हेजर की थिंकिंग क्या रहती है कि जो असेट्स की प्राइस, प्राइस में फ्लेक्सिबिलिटी होती है उसे कम किया जा सके। बट जो Future Contract है, होते हैं इन्हें कौन यूज़ करता है, इन्हें स्पेकुलेटर ज़्यादा यूज़ करते हैं, स्पेकुलेटर यूज़ करते हैं स्पेकुलेटिंग के लिए। नोट डाउन कर लीजिए, Forward Contract Hedging में यूज़ होता है ज़्यादातर और Future Contract Speculation में यूज़ किया जाता है। एक और पॉइंट कि जो Forward Contract होता है, मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि ये उतनी इनकी लिक्विडिटी बहुत ही कम होती है, लो होती है। बट Future Contract क्या होते हैं, ये हाईली लिक्विडेट मार्केट होते हैं और इसमें इन्वेस्टर्स कभी भी एंटर हो सकते हैं या फिर कभी भी एग्जिट कर सकते हैं मार्केट से। Forward Contract के बारे में एक और पॉइंट नोट डाउन कर लीजिए कि ये क्या होते हैं, ये प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट मतलब कस्टमाइज हो सकते हैं, ये टेलर मेड होते हैं, यानी कि बायर और सेलर के अकॉर्डिंग कॉन्ट्रैक्ट को तैयार किया जा सकता है। बट Future Contract मैंने जैसे बताया कि ये क्या होते हैं, ये स्टैंडर्डाइज्ड होते हैं। तो ये तो सारे पॉइंट्स थे जिससे कि आपको पता चल गया होगा कि Forward Contract और जो Future Contract के बीच में क्या डिफरेंस है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड हम चलेंगे, दोनों के बीच हम डिफरेंस को देख चुके हैं। मुझे आपको एक करंट अफेयर, करंट न्यूज़ के बारे में बतानी है, तो चलिए देखते हैं। इनका क्या नाम है, न्यू जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की न्यू हेड कौन बनी है, एन जो एन गोजी ओकोन्जो इविएला। नाम थोड़ा डिफिकल्ट है बट हो जाएगा, ध्यान में रखिए इनका नाम क्या नाम है, इनका नाम है एन गोजी ओकोन्जो ओकोंजो इवियला। ओके, और ये कौन है? ये अभी न्यू हेड बनी है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। और ये पहले क्या थी? ये एज ए इकोनॉमिस्ट सर्व करती थी फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ नाइजीरिया और ये मैनेजिंग डायरेक्टर थी वर्ल्ड बैंक की। तो मैंने आपको एक करंट अफेयर भी प्रोवाइड कर दिया है। तो आई होप आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आए तो लाइक शेयर करना। Thank you for watching this class.